पांच बहादूर बित्तो एक किसान था, उसकी बीवी का नाम था बित्तो एक दिन किसान ने बित्तो से कहा सुभे जब मैं खेत में हल चला रहा था तो एक शेर ने आकर कहा किसान किसान अपना बैल मुझे दे दे वरना मैं तुझे खा जाऊंगा बित्तों ने उससे पूछा तूने क्या जवाब दिया किसान ने कहा मैंने कहा तू यहीं रुक मैं घर जाकर अपनी गाए ले आता हूँ अगर तू बैल खा लेगा तो हम लोग भूकों मर जाएंगे यह सुनकर बित्तों को बहुत गुसा आया उसने किसान को फटका रहा घर की गाए शेर को खिलाते तुझे शर्म नहीं आती अगर गाए चली गई तो घर में न दूत न लसी बच्चे रोटी किस चीज़ के साथ खाएंगे बित्तों को एक तरकीब सूजी उसने का तू फौरण खेत में जाकर शेर से कहो कि मेरी बित्तों तुम्हारे खाने के लिए घोड़ा लेकर आ रही है किसान डरता डरता शेर के पास गया उसने कहा शेर राजा हमारी गाय तो बड़ी मरियल है इससे तुम्हारा क्या बनेगा मेरी बीवी अभी तुम्हारे लिए एक मोटा ताजा घोड़ा लेकर आ रही है बितो ने सिर पर एक बड़ा सा पगड़ बांधा और हाथ में दराती लेकर घोड़े पर सवार हो गई घोड़ा दोड़ाती वह खेत पर पहुची और जोर से चिलाई अरे किसान तू तो कहता था कि तू ने चार शेरों को फांस कर रखा है यहां तो सिर्फ एक ही है बाकी कहां गए फिर वह घोड़े से उतर कर शेर की तरफ बढ़ी और कहने लगी अच्छा कोई बात नहीं नाश्ते में एक ही शेर काफी है इतना सुनना था कि शेर डर के मारे कामपने लगा और भाग खड़ा हुआ यहें देखकर बित्तो बॉली देखा इसे कहते हैं हिम्मत तुम तो इतने डर पोखो कि घर की गाए शेर के हवाले कर रहे थे उधर मारे भूख के शेर की आते चटपटा रही थी एक भेड़े ने पूछा महराज क्या मामला है आप आज बहुत उदास दिखाई दे रही है शेर ने कहा कुछ ना पूछो आज मुश्किल से जान बची है आज एक ऐसी राक्षरसी से पाला पड़ गया जो रोज सुबह चार शेरों का नाश्टा करती है यह सुनकर भेड़िया बहुत हसा वे सुबह जाड़ी में चिपकर सारा तमाशा देख रहा था उसने कहा भोले बादशाह वे तो बित्तो थी जिसे आपने राक्षरसी समझ लिया था आप इस बार फिर खोशिश करके देखिए अगर बैल आपके हाथ ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं बहुत कहने सुनने पर किसान के खेत में जाने के लिए तयार हो गया लेकिन उसने भेड़े से कहा तुम अपनी पूँच मेरी पूँच से बांध लो दोनों जने पूँच बांध कर चल पड़े उन्हें देखते ही किसान के होश हावास कुम हो गए वे डर से थर-थर कापने लगा लेकिन बित्तो बिलकुल नहीं खपराई फेड़े के पास जाकर उसने कहा क्यों रे भेड़िये तू तो अभी वादा करके गया था कि तू अपनी पूँच से चार शेर बांध कर लाएगा लेकिन तू तो सिर्फ एक ही शेर लाया है वे भी मरियल सा भला इसे खाकर मेरी भूख मिट सकती है खैर इस वक्त यही सही इतना कहकर बित्तो आगे बढ़ी शेर के होश हवास उड़ गए उसने समझा कि भेड़िये ने उसके साथ धोका किया है वे फोरण वहां से भागा भेड़िया बहुत चीखा चिलाया लेकिन शेर ने उसकी एक न सुनी तेजी से भागता चला गया किसान और बित्तो आराम से रहने लगे उन्हें मालूम था कि अब शेर उनके खेट की तरफ कभी फिर नहीं आएका